चलिए रुख करते हैं कुछ सियासी खबरों का। Rajya Sabha Upchunav से जुड़ी बड़ी खबर अब हम आपको बता रहे हैं। राज्यसभा सीट के लिए कांग्रेस अपना प्रत्याशी नहीं उतारेगी। कांग्रेस उपाध्यक्ष चंद्रप्रभाष शेखर ने यह पुष्टि कर दी है। पीसीसी चीफ का ये सैद्धांतिक निर्णय है। जी, ये जो बयान है सामने आ रहा है। आपको बता दें कि चंद्रप्रभाष शेखर ने ही ये बात कही है कि पीसीसी चीफ का ये सैद्धांतिक निर्णय है। सीट के लिए 4 अक्टूबर को जो है वोटिंग होनी है। गहलोत के राज्यपाल बनने पर यह सीट खाली हुई थी, जिस पर कांग्रेस अपना जो है प्रत्याशी नहीं उतार रही है।
राज्यपाल बनने के बाद एक सीट मध्यप्रदेश से खाली हुई है राज्यसभा की। भारतीय जनता पार्टी जाहिर है कि मैदान में होगी, लेकिन कांग्रेस ने यह निर्णय लिया है कि वो मैदान में नहीं रहेगी। क्यों? मेरे साथ इस वक्त कांग्रेस के उपाध्यक्ष चंद्रप्रभाष शेखर जी हैं। चंद्रप्रभाष शेखर साहब, क्यों, किस बात को लेकर यह निर्णय लिया है कि आप लोग मैदान में नहीं रहे?
नहीं नहीं, देखिए, ये निर्णय हमारे प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष कमलनाथ जी ने लिया है। स्वाभाविक बात है कि ये सीट तो भारतीय जनता पार्टी की है और एक भारतीय जनता पार्टी के से ही राज्यसभा के सदस्य के रूप में थावरचंद जी गहलोत महामहिम राज्यपाल बनने के बाद में जो स्थिति पैदा हुई चुनाव की, इसमें कमलनाथ जी ने अपने एक नीतिगत, सैद्धांतिक और एक उचित विचारधारा के आधार पर निर्णय लिया है कि कांग्रेस पार्टी अपना कोई प्रत्याशी इसमें खड़ा नहीं करेगी।
तो ये माना जाए कि एक मैसेज है, खासकर अभी इस दौर में जब राजनीति अलग-अलग होती है, लेकिन एक नया मैसेज कांग्रेस।
नहीं, नया मैसेज तो है ही इसमें। दूसरी बात यह है कि केवल लड़ने के लिए लड़ना, ऐसा कोई कमलनाथ जी का इरादा नहीं था, इसलिए उन्होंने ये निर्णय लिया। और इस निर्णय से एक राजनीति का जो सर्वोच्च नीति होती है या जो जो सिद्धांत होते हैं वो प्रदर्शित होता है इससे।
सिद्धांतों की राजनीति की बात होती है, लेकिन कांग्रेस ने ये निर्णय लेकर इस तरफ अपनी लाइन बड़ी की है, बल्कि कदम भी बढ़ा है। लेकिन राज्यसभा से कांग्रेस से यहाँ कोई मैदान में नहीं होगा, ये बड़ा कदम है कांग्रेस का। आशीष के साथ मनोज सैनी, Bansal News, भोपाल। वहाँ पर मान उसमें महाकौशल में और सिंधिया है 22 तारीख को।
आपको बता दें कांग्रेस ने यह निर्णय ले लिया है कि वो अपना प्रत्याशी इस सीट पर नहीं उतारेगी और
भारतीय जनता पार्टी कई।
निर्णय है। तो भोपाल चुनाव से ये जु, जो है जुड़ी हुई बड़ी खबर है इस वक्त हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। राज्यसभा सीट के लिए कांग्रेस अपना प्रत्याशी नहीं उतारेगी और आपको ये भी बता दें कि ये निर्णय जो लिया गया है ये पीसीसी चीफ का सैद्धांतिक निर्णय है, ये कहना है चंद्रप्रभाष शेखर का। कांग्रेस उपाध्यक्ष हैं चंद्रप्रभाष शेखर, जिनसे बात की थी हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी ने, और उन्होंने ही ये कहा है कि पीसीसी चीफ कमलनाथ का ये कहना है कि हम अपना जो प्रत्याशी है वो नहीं उतारेंगे इस सीट पर।